हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है तो उन्हें ड्रक्ट से दूर रखना ही होगा जम्मु कश्मीर में मुजिकल नाइट्स हो हाई एल्टी टूर में बाइक रेलीज हो चन्रिगड के लोकल क्लब हो और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स ग्रुप्स हो यह सुनकर लगता है एंटर्टेन्मेंट की बात हो रही है एडवेंचर की बात हो रही है लेकिन बात कुछ और है यह आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है और यह कॉमन कॉज है ड्रग्स के खिलाब जागरूप का अभ्याँ जम्मु कश्मीर के युवाओं को ड्रग्स से बचाने के लिए कई इनोवेटिव प्रयास देखने को मिले हैं यहां मुजिकल नाइट बाइक रेली जैसे कारिकम हो रहे हैं चेंडिगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए लोकल कलब्स को इससे जोड़ा गया है वे इन्हें बादा कलब्स कहते हैं बादा या नहीं विक्टरी अगेंस्ट ड्रग्स एब्यूज पंजाब में कई स्पोर्ट्स ग्रूप भी बनाए गए हैं जो फिटनेस पर धान देने और नशा मुक्ति के लिए एवरनेस केंपेंग चला रहे हैं नशे के खिलाब अभ्यान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्सा बढ़ाने वारी हैं ये प्रयास भारत में नशे के खि दूर रखना ही होगा इसी सोच के थाथ 15 अगस्त 2020 को नशा मुक्त भारत अभ्यान के सुर्वाण की गई थी इस अभ्यान से 11 क्रोड से जान्दा लोगों को जोड़ा गया है दो हपते पहले ही भारत ने ड्रक्स के खिराब बहुत बड़ी कारवाई की हैं ड्रक्स की करीब डेड़ लाक किलो की खेप को जब्त करने के बाद उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने दस लाह की किलो ड्रक्स को नस्ट करने कानों का रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत बारा हजार करोड रुपे से भी जादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूंगा जो नशा मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं नशे की लत नसर परिवार बलकि पूरे समाज के लिए बड़ी परिशानी बन जाती है ऐसे में ये खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुट होकर इस दिशा में आगे बड़े झाल